हेलो फ्रेंड्स, तो Jharkhand NEET UG 2023 first round choice filling का शेड्यूल भी अब जारी हो चुका है, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस साल से Jharkhand NEET UG counselling में कुछ रूल भी चेंज हुआ है, तो इसको ध्यान में रखते हुए आप लोगों को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। रूल में क्या चेंज हुआ है मैं इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। चलिए पहले हम लोग फर्स्ट राउंड choice filling का शेड्यूल को देख लेते हैं, उसके बाद इस साल का रूल में क्या चेंज हुआ है उसको देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, फर्स्ट राउंड choice filling का स्टार्टिंग डेट फर्स्ट फर्स्ट अगस्त से है और इसका लास्ट डेट थ्री अगस्त तक है। मतलब आप लोग फर्स्ट अगस्त से थ्री अगस्त तक अपना choice filling कर सकते हैं। और यदि आप लोग अपना choice filling में किसी तरह का एडिट करना चाहेंगे तो इसका भी टाइम दिया गया है, यानी फोर अगस्त को अप टू थ्री पी एम तक आप लोग अपना choice filling में एडिट कर सकते हैं। ठीक है। नेक्स्ट, फर्स्ट राउंड का प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर सिक्स अगस्त को जारी किया जाएगा और सिक्स अगस्त से ही आप लोग अपना अलॉटेड कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यानी आप लोग सिक्स अगस्त से एट अगस्त तक अपना अलॉटेड कॉलेज में रिपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये है फर्स्ट राउंड choice filling का शेड्यूल। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि choice filling के लिए कितना आपको फ़ी पेमेंट करना होगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, general E W S B C one और बी सी टू कैंडिडेट के लिए थाउजेंड रुपया पे करना होगा, उसके बाद आप लोग choice filling कर सकते हैं। नेक्स्ट, एस सी एस टी और सभी फीमेल कैंडिडेट के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा, उसके बाद आप लोग choice filling कर सकते हैं। और दिव्यांग कैंडिडेट के लिए भी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। तो फ्रेंड्स, ये था शेड्यूल और काउंसलिंग फ़ी। नेक्स्ट बात करते हैं कि इस साल का रूल क्या चेंज हुआ है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि पहले Jharkhand NEET UG counselling में किसी तरह का सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट नहीं करवाया जाता था, लेकिन इस साल से सिक्योरिटी मनी भी डिपॉजिट करवाया जा रहा है। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यदि आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज के लिए काउंसलिंग करवा रहे हैं तो जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को twenty thousand rupees security money deposit करना होगा और S T, S C, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को ten thousand rupees security money deposit करना होगा। नेक्स्ट, यदि आप लोग डीम्ड या फिर प्राइवेट कॉलेज के लिए काउंसलिंग करवा रहे हैं तो मेडिकल कॉलेज के लिए दो लाख रुपए सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करना होगा और डेंटल कॉलेज के लिए एक लाख रुपए सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करना होगा। और यदि आप लोग गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों के लिए काउंसलिंग करवा रहे हैं तो मेडिकल कॉलेज के लिए भी दो लाख रुपए देना पड़ेगा और डेंटल कॉलेज के लिए एक लाख रुपए देना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, यदि आप लोग स्ट्रे या फिर मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट करते हैं तो आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपये सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करवाया जाएगा, उसके बाद ही आपको स्ट्रे या फिर मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट करने दिया जाएगा।
तो फ्रेंड्स ये हुआ है इस साल का रूल चेंज, यानी इस साल से सिक्योरिटी मनी भी डिपॉजिट करवाया जा रहा है। नेक्स्ट हम इस पॉइंट को पढ़ लेते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें बताया गया है कि security money will be forfeited if admission is not taken after seat allotment in second round and next round of counselling. Apart from this, security money will not be returned even in case of cancellation of admission in case of giving wrong information by the candidate at the time of registration and not presenting the required original certificate at the time of admission. तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखना है कि यदि आपको सेकेंड राउंड या फिर सेकेंड राउंड के बाद सीट अलॉट होता है और यदि आप अलॉटेड कॉलेज में एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट कर लिया जाएगा, यानी आपका सिक्योरिटी मनी रिटर्न नहीं किया जाएगा। और दूसरी बात कि यदि आपका एडमिशन रजिस्ट्रेशन के टाइम रॉन्ग इन्फॉर्मेशन फिल करने की वजह से कैंसिल हो या फिर किसी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के वजह से कैंसिल हो तो भी आपका सिक्योरिटी मनी रिटर्न नहीं किया जाएगा, यानी फॉरफिट कर लिया जाएगा। तो इसलिए आप लोग जब रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो उस टाइम आपको सारा पॉइंट ध्यान में रखते हुए आपको सही सही इन्फॉर्मेशन को रजिस्ट्रेशन के टाइम फिल करना है और सारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोग अपने पास अभी से कलेक्ट करके एक साथ रख लें ताकि आपको एडमिशन के टाइम किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो। तो, तो फ्रेंड्स ये सारा पॉइंट को ध्यान में रखते हुए आप लोग काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें और यदि आप लोगों को किसी तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट करें, जहां तक हो सके मैं आप लोगों को हेल्प करूंगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.